टाव फाइब बैस्ट लैप्टाफ और वीडियो एटिंग के लिए तो भाई अगर आपका बजड़े 40,000 है 40,000 के बलेड में आपको एक लाइक का वीडियो एटिंग के लिए लैप्टॉप चाहिए यह वीडियो मैं स्पेशली आपके लिए करूँ तो वीडियो के साथ बने कर सोगे उसके साथ अगर आपने टैनेटी पी पर वीडियो एटिंग करनी है आप नौनी स्मूथली कर सोगे आपको कोई भी प्राब्लम नहीं आने वाली एंड मैं आपको दो या एक लैप्टॉप ऐसा भी बताऊंगो जिस पर अगर आपने 4K करना है आप वो भी कर सकते ह तो स्टार्ड करते हैं नंबू 5 की बात करते हैं नंबू 5 पर यार मैंने रखा है HP 14 को अगर इस लैप्टॉप की बात करो सबसे पहले इसके प्राइस रेंज की बात करते हैं आपको 41,000 के बटर में HP 14 इस स्पैसिफिकेशन के साथ देखने को मिल जागा आपको i3 देखने क को मिलेगी अगर मैं SSD की बात करो इसमें जार जो डाटा है ना वो जल्दी ट्रांसफर हो जाता है इस कंपारजन के आज है HDD के साथ ठीक है 8GB RAM देखने को मिलेगी जिसको आप अपग्रेड कर सकते हो 16GB तक ठीक है प्लस आपको इंटीग्रेटरी ग्राफिक कार मिलता है ठी आप इस लैपटाप पे कर सकते हो बस मैं आपको यही चीज़ कहना चाहता हूं कि अपने 16GB RAM के और minimum जाना ही जाना है अगर आपने वीडियो एटिंग करनी है जा अगर आपने गेमिंग करनी है तो आपकी जो गेमिंग है वह experience अच्छा नहीं होगा अगर आप 8GB के पास जा सबसे पहले यही लैपटाप भी आपको 41,000 के बटर में देखने को मिल जाता है लैपटाप का design, build quality बहुत जारा सही है प्लस भी अगर आपको as a student भी चाहिए as a office पर के लिए भी चाहिए अगर आपने वीडियो एक्टिंग भी करनी है अगर आपने gaming भी करनी है अब सभी के लिए best deal हो सकता है इसके सबसे पहले graphic card की बात करते हैं आपको Intel UHD graphic भी देखने को मिल जाते है ठीक है आपको MX350 2GB graphic card भी देखने को मिल जाते है तो अगर आप 2GB के और जाना जाते हो आप जा सकते हो लेकिन उसका price आपको देखने को मिलेगा 46,000 के बटर में and इसमें आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है प्लस आपको SSD देखने को मिल जाते है तो प्लस पॉइंट तो इस laptop के देखने को मिल जाते है लेकिन अभी मैं आपको इसका minus point भी बता देता हूँ so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा इसके minus point की बात करूँ आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आ जाता है so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा है तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखना कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता वैसे इसकी display quality बहुत ज्यादा सही है build quality उसके साथ भी इसका trackpad, touchpad भी बहुत ज्यादा सही है long battery lap मिलती है सबसे पहली सबसे पहली बात आती है कि आपको 10 hours का battery backup मिल जाता है मैं जितने भी आपको laptop बता रहो ना कि कि किसी laptop में भी आपको 10 hours का battery backup नहीं मिलता सबसे पहले इसका budget बहुत ज्यादा सही है आपको मिल रहा है so that's why मैं इसको number three पर रखा because अगर आपका budget 40,000 से भी कम है अगर आप extra pay नहीं कर सकते आपके लिए best deal हो सकता है Lenovo IdeaPad Slim 3i Plus अगर मैं इसके budget range की बात को 37,000 के budget में मिल जाता है plus आपको इसके साथ Lenovo laptop bag भी देखने क को मिल जाता है मतलब अगर मैं उस laptop bag की price की बात करूं वो आपको 2000 के budget में देखने को मिल जाता है तो यह laptop का प्राइज हो जाता है 35,000 के budget में अगर आप 5% या 10% आफ ले ले लेते हो HDFC कार पे या SBI कार पे इस laptop में आपको 5000 less देखने को मिल जागा तो इस laptop का प्राइज हो आप देख लेना अगर आपको 10th generation बहुत है तो आपको वह laptop भी बहुत अगरा मिल जाता है कोई problem नहीं आती है 10th generation हो गया 11th generation हो गया इतना इनका जो फ़रक पकारा नहीं होता ठीक है आप long time video यूज कर सकते हो इस laptop को as a student as a office work के लिए चाहिए अगर आपने को heavy software यूज करना अगर आप video editing बगर आभी करना चाते हो उसके बाद भी अगर आप normal setting पर gaming भी करना चाते हो आप इस laptop पे कर सकते हो प्लस आपको 8GB RAM देखने को मिल जागी 12GB तक अप upgrade कर सकते हो प्लस आपको SSD देखने को मिल लाइट वेटर प्लस आपको MS Office भी देखने को मिल जाता है 2019 version यह laptop के main specification तो मैंने आपको बता दी अभी मैं आपको फिर से repeat कर देना चाता हूं कि आपको 8GB RAM मिल जाते हो लेकिन आपने upgrade करनी ही करनी है 12GB तक आपने रखनी ही रखनी है ठीक है अगर आपने gaming करनी है अगर आपने video editing करनी है अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना office बर के लिए चा को मिलता है तो आगे बात करते है नमबर टू की बात करूं नमबर टू की बात करूं नमबर टू पर जार मैंने रखिया असूस वीबो बुक अल्ट्रा फिफ्टीन को अगर इस laptop की बात करूं भई अगर आपको 41,000 के बज़र में एक slim and stylish design भी चाहिए अगर आपको gaming भी करन में आपको देखने को मिलेगा ठीक है आपको 2020 model देखने को मिलेगा आपको i3 11th generation के साथ मिलता है 8GB RAM मिल जादा है 16GB तक आप upgrade कर सकतो प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिलेगी मैंने आपको पहले बता दिया slim and stylish design है तीन गलज में देखने को मिलता है and इसके battery backup की बात करूं आपको रसूस laptop के भी बता दिया सच में laptop का जो design है जा color कर रहा है वो बहुत ज्यादा लोग सही देते है and specification के according देखा जाए वो भी बहुत अपर आपको मिल जाता है आपको i3 देखने को मिल जाता है 11th generation के साथ SSD देखने को मिल जाता है 16GB तक आप RAM को upgrade कर सकतो and आपने करनी है ऐसा नहीं है कि आपने 8GB रखनी है अगर आपको experience अच्छा चाहिए तो आपने 16GB RAM minimum रखनी है अब आगे बात करते हैं number one की number one की बात करो number one पर यार मैंने रखा इस सबसे पहले अगर इसके budget range की बात करो आपको अगर आप extra pay कर सकते हो आप इस laptop के और चले जाना because आपको आपको 2GB ग्राफिक कार देखने को मल जाता है तो इस पे तो आप नॉर्मली गेमिंग भी कर सकते हो और आप वीडियो एटिंग भी कर सकते हो अगर आपने 4K भी ट्राइक करना आप कर सकते हो बस आपने 16GB RAM minimum रख लेनी है 2GB आपको ग्राफिक कार मिल जाएगा i5 के साथ आ बहुत अगड़ा है RAM भी तगड़ी हो जाएगी एंड आपको ग्राफिक कार भी 2GB मिल जागा तो भी आपने जैसे भी यूज़ करना है आप कर सकते हो तो अभी मैंने आपको सभी लैप्टाप के स्पैसिविकिशन बता दिये मैं आपको फिर से रिपीट कर देता हूं अग जो है वह बहुत ज़्यादा सही कर रहा है आप असूस के लैप्टाप के और चल जाना वह बहुत आपको स्पैसिविकिशन तगड़ी मिल जाते हैं अगर मैं बात करूं अगर आपका बज़र थर्डी फाल्स हो रहने है तो इस बटेट रेंज में भई आप जा सकते हो लिन अगर आप अनिमेशन करते हो काटन ड्रॉ करते हो कुछ भी गरते हो प्रोग्रामिंग करते हो जा अगर आप कोडिंग करते हो आप सभी के लिए जो मैंने लैक्टाप बता है वो बैस दील हो सकते हैं अब यह आगे मिलते हैं कोई नया टॉपिक बगारा लेकर आएंगे आपको डिस्केप्शिन बॉक्स में देखने को बढ़ी जागा स्कूच आओ पर नहीं मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो साथ थैंक्यू